ओके, तो गाइज़ अगर आपके भी फ़ोन में पबजी BGMI या फिर पबजी मोबाइल का जो यहाँ पर ये data folder होता है उसे एक्सेस करने में आपको ये वाला प्रॉब्लम आता है can't use this folder, तो इसका आप लोगों को मैं एक हंड्रेड परसेंट सॉल्यूशन बताने वाला हूँ। बिल्कुल ही सिंपल तरीका है, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आना है। उसके बाद आपको क्या करना है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, तो वहाँ पर आपको उस लिंक पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप सीधा पहुँच जाएंगे यहाँ पर। अगर लिंक ओपन नहीं होता है बाई चांस तो आपको वीपीएन कनेक्ट करके ओपन कर लेना है, लेकिन ओपन हो ही जाएगा। अगर कभी नहीं होता है तो वीपीएन कनेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पर जैसे ही आप लोग आएंगे तो ये वाला आपके सामने इंटरफेस होगा, ये बेस एपीके लिखा हुआ है यहाँ पर, तो इसको आपको डाउनलोड कर लेना है, यहाँ से आपको इसे इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। अभी मैंने ऑलरेडी कर रखा है तो यहाँ पर अपडेट का ऑप्शन आ रहा है। ये एम्प्टी मैनेजर है, आपका जो ZArchiver में काम नहीं हो पा रहा है, Data folder को एक्सेस नहीं कर पा रहा है, वो इस एम्प्टी मैनेजर में हो जाएगा। लेकिन ये एम्प्टी मैनेजर आपको प्ले स्टोर पर भी मिलेगा, लेकिन अगर प्ले स्टोर वाला आप लोग इंस्टॉल करेंगे तो फिर आपको फिर भी वही दिक्कत आएगा। ये जो है मॉडिफाई किया हुआ एप्लीकेशन है, तो यहाँ पर इसमें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। उसके लिए आपको आना है प्ले स्टोर पर, और यहाँ पर आने के बाद आपको यहाँ पर सर्च कर देना है फाइल्स बाय गूगल। तो ये वाला गूगल का एप्लीकेशन फाइल मैनेजर आपके मोबाइल में इंस्टॉल ज़रूर से होगा। तो इसे आपको क्या करना है, यहाँ पर अनइंस्टॉल पर क्लिक कर देना है। ये एपीके फ्री भी आपके मोबाइल में रहेगा, लेकिन इसका जो अपडेट है वो यहाँ पर अनइंस्टॉल हो जाएगा, ठीक है। तो इतना कर देना है, नहीं आएगा। इसको आपको ओपन करना है और यहाँ पर आपको रिफ्यूज़ पर सॉरी यहाँ पर आपको एग्री कंटिन्यू पर क्लिक करना है, रीड एंड एग्री पर क्लिक कर देना है, यहाँ पर ओके कर देना है, परमिशन जो भी मांगता है उसे अलो कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ये वाला इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर मैं आपको Data folder जो है उसे एक्सेस करके भी दिखाता हूँ। तो यहाँ पर देखिए android का फोल्डर है, android पर जाता हूँ, डाटा पर जाता हूँ। उसके बाद यहाँ पर कॉम डॉट आई पबजी का जो फोल्डर है ये रहा। अभी वो यहाँ पर एक्सेस नहीं हो रहा था। ZArchiver में हमें ये वाला प्रॉब्लम आ रहा था, मैं दिखाता हूँ। ये देखिए ZArchiver में can't use this folder ये प्रॉब्लम था, लेकिन यहाँ पर हम लोग जैसे ही इस फोल्डर को ओपन करते हैं ओके कर देना है। उसके बाद देखिए यूज़ this folder पर क्लिक करके एलो कर देना है। तो देखिए यहाँ पर Data folder को सक्सेसफुली मैं एक्सेस कर पा रहा हूँ, यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है। तो ये वाला इंस्टॉल कर लेना है और टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाइए। इसी तरीके के काफ़ी सारे फाइल्स यहाँ पर आपको देखने को मिलते रहेंगे, ठीक है।